हेलो स्टूडेंट, आपका नाम?
आकाश मिश्रा।
तो आकाश, आज पेपर कैसा था?
ठीक ही था, मतलब उतना भी अच्छा नहीं हुआ।
अच्छा, अच्छा नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, बट कैसा, क्या चीज़ मतलब जैसे ज़्यादा आई थी मैथ्स में, कोई डिफिकल्ट टॉपिक?
हाँ, मैथ्स में आप कॉम्प्लेक्स नंबर से क्वेश्चन थे ज़्यादा।
ज़्यादा थे। अच्छा, इंटीग्रेशन, थ्री डी,
हाँ। हाँ, इनसे भी थे क्वेश्चंस अच्छे खासे।
ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक में से ज़्यादा?
ज़्यादा आपको इनऑर्गेनिक के थे और फिजिकल के भी थे।
इनऑर्गेनिक। अच्छा, कट ऑफ कितनी जाएगी, थोड़ा सा अप्रॉक्स आइडिया?
कट ऑफ मेरे ख्याल से हंड्रेड के आसपास जानी चाहिए।
अच्छा, चलो कोई बात नहीं, ऑल the best. आप नेक्स्ट अटेम्प्ट देंगे ना फिर? चलिए कोई बात नहीं। ओके, हेलो, आपका नाम?
अनुज राणा।
अनुज, आज का पेपर कैसा था?
बहुत इजी था, मतलब मैथ मैथ भी ठीक, मतलब मैथ भी ठीक आई थी, ज्यादा टफ नहीं था सब कुछ।
बहुत इजी था। अच्छा
हाँ, मतलब शायद इजी शिफ्ट होगी ये वाली, लेकिन अच्छा था पेपर।
अच्छा, इजी शिफ्ट है क्या?
अच्छा हाँ, ये शायद इजी होगी क्योंकि क्वेश्चन ज्यादा टफ नहीं थे और कुछ क्वेश्चन तो आते ही टफ है, लेकिन ठीक थे क्वेश्चन वगैरह।
हम्म हम्म अच्छा, आपने भी पेपर दिया है?
अच्छा।
कैसा पेपर था?
बढ़िया था, मस्त।
अच्छा, मैथ्स में कोई स्पेसिफिक इंपॉर्टेंट टॉपिक थे जिनसे ज्यादा मेजर क्वेश्चन कवर था?
नहीं, जो हर बार रहता ना, जैसे वेक्टर वेक्टर से थे तीन चार क्वेश्चन थे वेक्टर से।
अच्छा, और केमिस्ट्री, इंटीग्रेशन?
इंटीग्रे इंटीग्रेशन से भी थे।
केमिस्ट्री में ऑर्गेनिक का वेटेज थोड़ा इस शिफ्ट में ज्यादा था।
अच्छा, और फिजिक्स का कैसा था पेपर?
इनऑर्गेनिक का अच्छा था, फिजिक्स का भी बढ़िया था।
बहुत फिजिक्स का भी बहुत सिंपल, मतलब सिंपल ही पेपर आ रहा है शायद
बहुत सिंपल ही पेपर है, बहुत सिंपल ही
अच्छा,
या फिर तो
आता है, बिल्कुल सिंपल
सिंपल है। अच्छा, प्रीवियस ईयर से इस बार ज्यादा आसान है या हार्ड है?
है, बहुत आसान है दीदी।
जो पिछली बार दो हज़ार तेईस में भी दिए थे एग्जाम, तो पिछली बार के कंपैरिजन में सिंपल पेपर आ रहा है।
अच्छा, सिंपल पेपर। चलिए बहुत बढ़िया, all the best. Hello student, आपका नाम?
पंखुरी।
अच्छा, आपका पेपर कैसा हुआ?
अ- अच्छा था।
अच्छा था, मतलब बेसिक मेजर मैथ्स में किस में से ज़्यादा क्वेश्चंस बने?
मैथ्स में फंक्शंस के क्वेश्चन काफ़ी थे।
हम्म और कैलकुलेटिव ज़्यादा आई थी मैथ्स या थोड़ी इजी थी लेवल?
मैथ्स इजी थी, मतलब मॉडरेट थी मैथ्स, लेकिन काफ़ी लेंदी थी।
पीवाईक्यू सॉल्व किए थे हमने?
हाँ।
तो पीवाईक्यूज में से ऐसा लगा कुछ क्वेश्चंस बने हैं?
हम्म।
बने थे पीवाईक्यूज में से। और मॉक टेस्ट वगैरह?
मॉक टेस्ट में भी थोड़े थे, काफ़ी क्वेश्चन, मतलब मॉक टेस्ट में से भी थे।
हम्म तो अगला जो स्लॉट आएगा उसको कुछ बताना चाहोगे कि मतलब कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं या कैसा, कुछ भी एडवाइस? चलो, केमिस्ट्री कैसा था?
केमिस्ट्री इजी था काफ़ी।
आप मैम इसकी मदर हैं?
कुछ क्वेश्चन तो बिल्कुल डायरेक्ट थे, बहुत इजी थे।
अच्छा, डायरेक्ट क्वेश्चंस थे। मैम आपने इनकी प्रिपरेशन कैसे करवाई?
इन्होंने वैसे सेल्फ में करी है, मैं तो सेल्फ स्टडी पे ज़्यादा करती हूँ कि आप फोकस करिए अपनी सेल्फ स्टडी पे।
अच्छा, नहीं जैसे मैम अभी जो चल रहा है कोटा के अंदर इतना ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं, तो आप पेरेंट्स को कुछ बताना चाहेंगे कि कैसे वो?
नहीं, मैं तो यही कहती हूँ कि बच्चे कुछ ना कुछ तो करेंगे, आप उन पर अंडर प्रेशर मत रखिए। बच्चे अगर अंडर प्रेशर होते हैं वो नेगेटिव में चले जाते हैं, इसलिए उनको पॉजिटिव सोचिए, बच्चे कहीं ना कहीं तरक्की करेंगे।
सही बात।
ऐसा कुछ नहीं है कि अगर मार्क्स आपके अच्छे आए तो आप तरक्की करेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। एक बच्चे में एक क्वालिटी होती है, स्पेशल क्वालिटी होती है, उसको देखिए और आप बच्चे को आगे बढ़ाइए।
चलिए बहुत बढ़िया, ऑल the best, आपका रिजल्ट आएगा।